नेक्स्ट क्वेश्चन है, a horse is sold at a profit of 25%, ठीक है। If both the cost price and selling price are 200 rupees less, the cost price will be 5% more. The cost price is, देखिए कॉस्ट प्राइस यानी क्रय मूल्य मैंने मान लिया एक्स रुपये है, ठीक है, यही हमें निकालना है तो मैंने एक्स रुपये मान लिया, राइट। तो selling price पे कितना है, a horse is sold as 25%, 25% से हम डायरेक्टली selling price कैसे निकालेंगे, 125 से गुना कर दीजिए और 100 से डिवाइड, ठीक है, गुना एक्स, राइट, ये आ गया हमारा selling price. अब आगे क्या कंडीशन दी हुई है, if both the cost price and selling price are 200 rupees less, अगर कॉस्ट प्राइस जो है वो 200 रुपये कम हो, ठीक है, और selling price, selling price जो है वो भी क्या हो, 200 रुपये कम हो, तो वो कैसे आएगा, अगर 200 रुपये कम हो the profit will be 5% more, तो प्रॉफिट 5% मोर कैसे होगा, पहले 25 था, अब कितना हो जाएगा 30%, 130 बटे सौ, ठीक है। selling price में यहाँ पे क्या किया था, एक्स, एक्स मतलब कॉस्ट प्राइस, लेकिन यहाँ पे, यहाँ पे जो कॉस्ट प्राइस आएगा ये आएगा, right, x minus two hundred, right. The cost price is, अब देखिए cost price selling price, cost price selling price, ये हमारे पास आ गई, ठीक है ना। तो अब क्या दिया हुआ है, अब देखिए ये selling price है, ये भी selling price है, तो x की वैल्यू कैसे कैलकुलेट करोगे, तो x की वैल्यू कैलकुलेट करने के लिए हम क्या करेंगे, इस selling price में कितने का डिक्रीज हुआ है, 200 का, ठीक है। अगर वही डिक्रीज हम यहाँ भी कर दे तो दोनों इक्वेशन इक्वल आ जाएंगी, राइट। तो 130 by hundred x minus twenty that is equal to one twenty five hundred into x minus का 200, राइट। अब x के लिए यहाँ सोल्व करते हैं, राइट। जीरो से जीरो कैंसिल, तो यहाँ पे thirteen x by ten minus कितना आ जाएगा ये, फिर एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, तो 260 दैट इज इक्वल टू पाँच पे पच्चीस पे पच्चीस पंजा एक सौ पच्चीस, पच्चीस चौके सौ, फाइव एक्स माइनस का फोर माइनस का टू हंड्रेड, राइट। तो ये वैल्यू जो है वो इधर जाएगी, ठीक है। तो कितना आ जाएगा thirteen x by ten minus का फाइव एक्स बाई फोर, ठीक है, दैट इज इक्वल टू ये वैल्यू इधर पॉजिटिव में आ जाएगी, तो कितना आएगा टू सिक्सटी माइनस टू हंड्रेड यानी सिक्सटी आ जाएगा। तो यहाँ से x की वैल्यू क्या आई है, x की वैल्यू क्या आ जाएगी फोर्टी, हमारा एलसीएम आ गया, ठीक है ना। <clears throat> तो सॉरी फोर्टी नहीं है, ट्वेंटी, ट्वेंटी हमारा एलसीएम आया, तो तेरह दूनी छब्बीस एक्स माइनस का पच्चीस x that is equal to sixty. तो यहाँ से क्या आ जाएगा, x by twenty that is equal to sixty. तो एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, बारह सौ रुपये। ठीक है, तो कॉस्ट प्राइस पूछा था, वो कितना आ गया, बारह सौ रुपये। Option B is the right answer. सारा कुछ नहीं था, जो स्टेटमेंट में दिया है हमने उसी को फॉलो करके एक्स के लिए वैल्यू फाइंड आउट कर ली। ठीक है।